इंडिया और उस्टरलिया के बीच तीन वंडे स्रीज का पहला मैच आज वांखेड़े स्टेडियम में खेला गया आस्टरलिया ने टॉस जितकर पहले गेन बाजी करने का फैसला लिया जिसके जवाब में भारत ने 10 विकेट के नुकसान पर 255 रनों का स्कोर खड़ा कर दिय भारत की शुरुआत इस बार उतनी अच्छी नहीं हुई भारत को पहला जटका महस 13 रनों पर ही मिल गया मिचल इस्टाक ने पांचवी ओवर के तीसरी गेंद पर ही रोहिश शर्मा को वार्णर के हाथों कैच कराकर भारतिये टीम को एक बड़ा जटका दिला दिया प्रोहिश शर्मा ने 15 गेंदों का सामना करते हुए दो चौकी की मदद से 10 रनों का योगदान दिया लेकिन फिर शिखरदवन और केल राहूल ने एक जमेदाराना अंदाज में खेलते हुए टीम को एक अच्छी शुरुआत दिलाई भारतिये टीम का स्कोर 20 ओवर में एक विकेट के नुकसान पर 100 रनों का था भारतिये टीम को दूसरा जटका तब मिला जब एक लाजवाब पारी खेल रहे केल राहूल को अगर ने इसमित के हाथों कैच कराकर एक शतकिये साज़दारी को तोड़ दिया केल राहूल ने 61 गेंदों में चार चौकों की मदद से शानदार 47 रनों का योगदान दिया लोकेश राहूल और शेखर दवन के बीच 134 रनों की शानदार शतकिये साज़दारी बनी राहूल के आउट होने के कुछी दिर बाद एक जा रहाना इनिंग्स खेल रहे शिखर दवन को पैट कमिंस ने अगर के हाथों कैच कराकर भारत को तीसरा जटका दे दिया शिखर दवन ने एक जिम्मेदाराना अंदाज में खेलते हुए 91 गेंदों पे 9 चौके और 1 चके की मदद से शानदार 74 रनों का योगदान दिया इस समय भारतिये टीम का स्कोर 3 विकट के नुक्सान पर 140 रनों का था लेकिन फिर ऑस्टरलिया के गेंद बाजों ने कप्तान विराट कोहली और शानदार फॉर्म में चल रहे शरेस एयर को सस्ते में आउट कराकर मैच में अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली कप्तान विराट कोहली के 32 वे ओवर के दूसरे गेंद पर जमपा ने कैच एंड बॉल करके विराट कोहली को जरा भी हाथ कोलने का मौका नहीं दिया अपतान विराट कोहली ने 14 गेंदो का सामना करते हुए एक लाजवाब छक्के की मदद से 16 रनों का योगदान दिया लिही ओवर में मिचल स्टार्क ने श्रेस एयर को अलक्स केरी के हाथों कैच कराकर अपनी टीम को दूसरी बड़ी सफलता दिलाने में काम जाब रहे श्रेस एयर ने 9 गेंदो का सामना करते हुए अपनी टीम के लिए महज 4 रन ही बना सके फिर विगेट कीपर रिशब पंथ और और रविंद्र जड़ेजा ने इनिंग्स को समालते हुए 49 रनों की साज़ेदारी निभाई केन रिचर्टसन ने रविंद्र जड़ेजा को आउट कराकर भारतिय टीम को वापसी करने का कोई मौका नहीं दिया रविंद्र जड़ेजा ने 32 गेंदों का सामना करते हुए दो चोके और एक छक्के की मदद से 25 रनों का योगदान दिया 44 वे ओवर की दूसरी गेंद पर पैट कमिंच ने रिशब पंथ को आउट कराकर भारतिय टीम को बहुत मुश्किल में डाल दिया रिशब पंथ ने इनिंग्स को समालते हुए 33 गेंदों में दो चोके और एक शांदार छक्को की मदद से 28 रनों का योगदान दिया मोहमध शामी 15 गिंदो में 2 चौक की मदद से 10 और कुलदीब यादो 15 गिंदो में 2 चौक की मदद से 17 रनों का योगदान दिया दोस्तों इस वीडियो में इतना ही ये थी भारतिय इनिंग आस्टरलिया की इनिंग की पूरी समरी का वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा कर दो